Welcome to education key86। आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को बता दें कि बैंक सेक्टर में uttarakhand cooperative banking में 442 पदों की भर्ती निकली हुई है। इसका फीस चार्ज एक हज़ार रुपये बताया जा रहा है। थोड़ा महंगा है, पर नौकरी लगने के बाद आपको ये भी सस्ता लगेगा। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसका जारी किया गया है इसकी Official Website पे। तो मैं आपको यहाँ पे इसका Official Website दिखलाऊंगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखलाऊंगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि इस नोटिफिकेशन को अच्छे से थ्रू आउट पढ़ जाना है। क्या क्या क्राइटेरिया है वो एक बार मैं रफली बता दूंगा। यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ ये न्यूज़ देनी है क्योंकि जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को आप लोगों को भरना है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। और आपको मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि अगर जीवन जी रहे हो इंसान का, तो आप अपने माँ बाप को कभी भी ज़िंदगी में दुखी मत करना। आप अपने माँ बाप को दे सकते हैं खुशियाँ इस 442 पदों में से एक सीट लेकर। जी हाँ, और इसके लिए आपको हर मैदान फतेह करना होगा, बहुत मेहनत करनी होगी क्योंकि इसका एग्जामिनेशन भी होता है वो बहुत टफ भी होता है। तो इसके साथ हम आपके सपोर्ट में हैं और जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट यही रहेगी कि चैनल पे जाते हैं तो सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का आइकन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों देखिए, अबाउट में जाइएगा, अगर आप यहाँ पे अबाउट में जैसे ही जाते हैं वहां से टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा। देखिए, ये देखिए, ये टेलीग्राम का लिंक है यहाँ पे, यहाँ से आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा। तो इस लिंक के जरिए आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर रोज आपको जो करंट अफेयर का pdf दिया जाता है वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सएप पे भी जुड़ सकते हैं यहाँ से आके, तो व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा, उसमें डायरेक्ट इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा, आप ऐड हो जाइएगा वहाँ पे। चलिए, इतना सारा जानकारी आपको देना था। और आपको बता दें कि अब यहाँ से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि इसके नोटिफिकेशन को दबाने के बाद आप इस बेल को जरूर दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक जाए हमारे चैनल के माध्यम से। दोस्तों आपको बता दें कि इसका जो Official Website है, ठीक है, ये हम आपके लिए सामने लेकर आ चुके हैं यहाँ पे। और ये देखिए, यहाँ पे जैसे ही आप आओगे, ये इसका Official Website है, दिखलाता हूं मैं आपको। देखिए, इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। साथ ही साथ आपको क्या करना है, इस लिंक को ओपन करना है पहले, और क्लिक करने के बाद जी हाँ, जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे ये एक लाइन चल रहा है, देखिए, common recruitment process for the recruitment of the group 3। जी हाँ, ग्रुप 3 के अंतर्गत ये वैकेंसीज निकली हुई है। कौन कौन सी वैकेंसी है, तो क्लर्क की है, क्लर्क जो कैशियर पे बैठते हैं, कैश पे बैठते हैं, और ग्रुप 2 में है जो junior engineer, junior branch manager की पोस्ट है। ठीक है, जूनियर ब्रांच मैनेजर की पोस्ट है। और ग्रुप थ्री यानी कि ग्रुप ए में है, वन में, ठीक है, ग्रुप वन में यहाँ पे सीनियर मैनेजर का पोस्ट है। तो जे एम एस एम की पोस्ट की निकली हुई है भर्ती यहाँ पे और कैशियर की, तो आप जल्द से जल्द अप्लाई करें। तो अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ये आपको उस रिक्रूटमेंट पेज पे ले जाएगा जहाँ पे इसकी बारे में चर्चा की गई है। देखिए, देख सकते हैं आप यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड होगा और इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो आप इसको डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए पहले मैं आपको दिखलाता हूं इसका एडवर्टाइजमेंट कि आखिर क्या कहा गया है इस एडवर्टाइजमेंट में, तो अच्छे से ध्यान से देख लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए ये डाउनलोड हो रहा है, आपके सामने पीडीएफ देख रहे हैं। और देखिए जैसे नीचे आइएगा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है दोस्तों आपको बताई गई है इसमें, ये देखिए यहाँ पे उत्तराखंड में जो वैकेंसी निकली है ये लगभग इतने जिलों में, देखिए इतने जिलों के जो ब्रांच है यहाँ पे, इन सबको आपको जानना जरूरी है, ठीक है। District cooperative bank limited Dehradun में, फिर उसके बाद रुड़की में, हल्द्वानी, गोपेश्वर, फिर कोथड़वाड़, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा, रुद्रपुर और न्यू टिहरी और पिथौरागढ़। तो इन सभी जगहों पे इसकी ब्रांच है और इन हर ब्रांच में हर डिपार्टमेंट यानी कि कैशियर से लेकर आपके जेएम यानी कि जूनियर मैनेजर और एसएम यानी कि सीनियर मैनेजर का पोस्ट यहाँ पे दिया गया है कैटेगरी वाइज। चलिए हम आपको उसका सारा पोस्ट भी दिखला देते हैं। थोड़ा सा नीचे आना होगा आपको। देखिए ये सारी पोस्ट जो है हर सेक्टर वाइज है। यहाँ पे आपका थोड़ा सा इसको क्लीन कर दें। चलिए यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं थोड़ा सा, ये देखिए ये जो वैकेंसी आपको कैटेगराइज की गई है दोस्तों, ठीक है, इन सभी को ध्यान से देखिएगा। हर वैकेंसी जो है, हर जिले का वैकेंसी जो है यहाँ पे दिया गया है और साथ ही साथ जो कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पे देखिए, देख सकते हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी बताई गई है। तो इन सभी कैटेगरी के कैंडिडेट इसको अप्लाई करेंगे जल्द से जल्द और जो भी इसमें प्रॉब्लम है वो आप हमसे डिस्कस जरूर कीजिएगा। ये देखिए टोटल 300 कुछ वैकेंसी था यहाँ पे, ठीक है, 305 वैकेंसी यहाँ तक था और नीचे कुछ वैकेंसी है देखिए यहाँ पे 104, तो लगभग मिला के 400 के ऊपर है, 442 यहाँ पे देखिए, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये देखिए ये लगभग 442 पदों की टोटल भर्ती है। अब इसमें जो आपका मेन चीज़ है वो थोड़ा सा जानना जरूरी है, ठीक है, वो मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या-क्या क्राइटेरिया है आपके, तो वो जान लीजिएगा, ठीक है। अब देखो इस सारे वैकेंसी का नोटिफिकेशन पढ़ना यहाँ पे वीडियो लंबा हो सकता है, तो आप लोग इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और साथ ही साथ जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसमें कि नेशनल होना आपका ज़रूरी है, इंडियन नेशन का ज़रूरी है यहाँ पे आपका होना। और फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे देखिए ये है आपका कैटेगरी और कौन-कौन सा कितना एज रिलैक्सेशन मिला है, और आप इस फॉर्म को भरने के लिए 21 साल से 42 वर्ष तक का एज सीमा तक होना ज़रूरी है। एज क्राइटेरिया है आपका। अब देखिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, तो वो ध्यान से देखिएगा। थोड़ा नीचे आना है आपको यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर क्लर्क के लिए बोला गया है कि अ डिग्री ग्रेजुएशन, ठीक है, ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए या उससे ऊपर भी हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब देखिए डिप्टी मैनेजर, जनरल मैनेजर के यानी कि जो जीएम का पोस्ट है, ठीक है, उसमें आपको क्या क्राइटेरिया मांगा गया है दोस्तों, तो इसको देख लीजिए थोड़ा सा। यहाँ पे एमबीए मांगा गया है, यहाँ पे एमबीए लॉ यानी कि स्पेशल जो कैटेगरी के जो वैकेंसीज आती हैं उस वैकेंसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री मांगी जा रही है, कंप्यूटर प्रोफेशन आपका होना चाहिए, प्रेफरेंस जो है एमबीए अगर हो तो भी आपको प्रेफरेंस मिलेगा यहाँ पे। तो ये डिप्टी मैनेजर के पोस्ट के लिए है, ठीक है। सेकेंड, उसके बाद और भी पोस्ट हैं यहाँ पे, ठीक है, तो उन सभी पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसीज के लिए यहाँ पे अलग अलग क्राइटेरिया रखी गई हैं एजुकेशन को लेकर, ठीक है। अब इसका जो मेन थीम है उसका मैं बता देना चाहता हूँ कि फीस का, इस सिलेबस के बारे में दिया है यहाँ पे कि जो आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा वो 200 नंबर का होगा और 200 मार्क्स का होगा, 200 क्वेश्चन होंगे, जिसमें कि reasoning, numerical ability, general awareness, English language, Hindi language और कंप्यूटर नॉलेज का आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो जेएम के ब्रांच के लिए है, ठीक है, जूनियर ब्रांच मैनेजर हैं, उनका भी 200 नंबर का यहाँ पे एग्जाम होगा, 200 क्वेश्चन होंगे। और जो सीनियर मैनेजर का है उनका भी सेम होगा, और जो डिप्टी जनरल मैनेजर के लिए है पोस्ट, उनके लिए भी यहाँ पे सेम क्वेश्चन अराइज होगा, और उनका बस थोड़ा सा लेवल अलग अलग रहेगा क्योंकि पोस्ट हैवी भी है ऊपर डिप्टी जनरल मैनेजर और जीएम का, एसएम का, तो उनका थोड़ा सा लेवल हाई होगा, यानी कि स्केल वन और स्केल टू के लेवल का उनका क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। चलिए, तो ये सारी जानकारी थी यहाँ से देनी आपको, और जो भी कैंडिडेट कोई भी अगर डाउट उसको लगता है तो इस नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद आप कमेंट जरूर कीजिएगा। और इसमें जो फीस की बात मैं आपको लास्टली थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि जो फीस चार्ज लिया जा रहा है यहाँ पे आपसे थाउजेंड रुपीज़ लिया जा रहा है, ठीक है। तो उस वीडियो को भी यहाँ पे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, एक मिनट। ये देखिए, यहाँ से आप how to apply पे जैसे ही आओगे एच एच पारा पे, तो यहाँ पे सारी डिस्क्रिप्शन दी गई है आपको कैसे कैसे अप्लाई करना। और अंतिम तिथि जो है आपका 20 मार्च है, ध्यान दीजिएगा 20 मार्च है लास्ट डेट यहाँ पे फॉर्म भरने का, और आप इसको जल्द से जल्द फॉर्म भर लीजिएगा, स्कैन फोटो कर लीजिएगा, कैपिटल लेटर में सब कुछ भरना है आपको। और यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये देखिए यहाँ पे आपका जो है सात सौ पचास रुपये है S C S T category के लिए, और जनरल के लिए जो अदर है उसके अलावा वो ओ बी सी और जनरल के लिए यहाँ पे जनरल के लिए यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ आपका चार्ज लिया जाएगा। तो दोस्तों इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा और इस फॉर्म को जल्द से जल्द कोशिश कीजिएगा भर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक मैं दे दूंगा कहाँ से अप्लाई करना है और कहाँ से इसको देखना है। अब मैं एक चीज़ आपको और दिखलाना चाहूँगा, जैसे कि अगर यहाँ से क्लिक करते हैं आप इस लिंक पे, ठीक है, तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन पे जाएंगे, यानी कि वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकोगे अपने इस फॉर्म को भरने के लिए। तो ये उस पेज पे लेके आ जाएगा और यहाँ से क्लिक रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है आपको, और क्लिक करने के बाद आपका खुद का एक रजिस्ट्रेशन, जैसे कि बैंक का फॉर्म भरते हो एज इट इज़ यहाँ पे वो सारी चीज़ें होंगी। तो चलिए इसको देखते हैं, क्लिक करते हैं। जैसे ही आप यहाँ से आपका नाम पूछा जाएगा, ठीक है, यहाँ से आपका नाम, confirm name, middle name, confirm middle name, ये सारी चीज़ें पढ़ के पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे ही करोगे और हर चीज़ सबमिट करोगे तो ये आपसे आपका क्वालिफिकेशन और एज क्राइटेरिया और क्या-क्या है जो सारी चीज़ें आपसे मांगता है bank exam में, वो यहाँ पे आपसे मांगा जाएगा। आपका थंब इंप्रेशन और फोटो स्कैन और सिग्नेचर स्कैन अच्छे से कर लीजिएगा। और इसमें जो एडवर्टाइजमेंट में बताया गया है कि कितने कितने साइज़ का होना चाहिए, उतने साइज़ में इसको यहाँ पे आपको रख लेना है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, यहाँ पे एच पारा में था ना, एच पारा, ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें हैं बताई गई हैं आपको। तो इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से पढ़ लीजिएगा और उसके बाद आप इस फॉर्म को देखिए, ये सारी चीज़ें यहाँ से पढ़ लीजिएगा और इसको फॉर्म को भर दीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ से पढ़ के अच्छे से फॉर्म को भरना होगा। और कोई भी दिक्कत होता है तो आप हमें कमेंट करके सारी चीज़ें पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है, या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में भी कुछ भी कमेंट करके पूछ सकते हैं इसके बारे में। चलिए दोस्तों, तो ये जानकारी देनी थी आपको हमें यहाँ से, और ये मैं आशा करता हूँ कि आप लोग सभी इस फॉर्म को जल्द से जल्द भरिएगा और कोई भी दिक्कत होता है यहाँ से आपको तो हमें नोटिफाई कीजिएगा, हम लोग जरूर सपोर्ट करेंगे आपको। चलिए आज के लिए इतना ही था, हमारे साथ यहाँ बने रहें उसका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।